नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आपके साथ मैं हूं विवेक। Madhya Pradesh में विधानसभा चुनाव 2023 के मद्देनजर भारतीय जनता पार्टी ने बाकी सभी सीटों पर दो सीटों को छोड़कर शनिवार को अपने प्रत्याशियों का ऐलान कर दिया। ऐसे में अब टिकट कटने के वजह से तमाम विधानसभाओं में बगावत के स्वर देखे जा रहे हैं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने कई विधानसभा सीटों पर अपने विधायकों के भी टिकट काट दिए हैं। बात करें विंध्य की, तो विंध्य की सिंगरौली विधानसभा सीट से विधायक राम लल्लू वैश्य की टिकट काट दी गई है। उनकी जगह रामनिवास शाह को भारतीय जनता पार्टी ने प्रत्याशी बनाया है। रामनिवास शाह वहां से जिला अध्यक्ष रहे हैं और अब राम लल्लू वैश्य ने अपने बगावती अंदाज में नजर आए हैं। आपको बता दें कि इशारा कर दिया है उन्होंने कि भारतीय जनता पार्टी को वो बाय बाय अब कह देंगे, इस कारण से क्योंकि उनकी टिकट कटने से राम लल्लू वैश्य नाराज हैं और उन्होंने अपने समर्थकों के साथ एक बैठक बुलाई थी। वहीं ये भी कहा जाता है कि इस बैठक में वो पार्टी छोड़ने का ऐलान कर सकते हैं। वह उन्होंने कहा कि अब वो पार्टी छोड़ रहे हैं और किस पार्टी से विधानसभा चुनाव लड़ेंगे। उन्होंने कार्यकर्ताओं से कहा कि हमें धोखे का जवाब शालीनता से देना है और हम अपनी ताकत दिखाएंगे। आपको बता दें कि राम लल्लू वैश्य इससे पहले तीन बार बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ चुके हैं। 2018 के चुनाव में उन्हें कामयाबी मिली थी। दरअसल आपको अगर पूरी बात बताएं तो 24 मई 2008 को सीधी से अलग होकर सिंगरौली जिला बना। Madhya Pradesh का वो 50वां जिला था। 2018 के जब विधानसभा चुनाव में सिंगरौली से 19 उम्मीदवार चुनावी मैदान पे उतरे थे, लेकिन यहाँ मुकाबला त्रिकोणी था। भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच यह मुकाबला था, क्योंकि आम आदमी पार्टी का यहाँ पर अच्छा होल्ड माना जाता है। यह पहला क्षेत्र है जहां से महापौर आम आदमी पार्टी की चुनी गई थी और इस बीच जो ये मुकाबला हुआ था तो कांटे की टक्कर थी, जहां से बीजेपी के राम लल्लू वैश्य 2018 में चुनाव जीत कर आए। 2008 से लेकर अब तक विधायक रहे दो राम लल्लू वैश्य बीजेपी के टिकट काटकर रामनिवास शाह को वहां से उम्मीदवार बना दिया है, जिस वजह से विधायक जी अब नाराज चल रहे हैं, बगावत करने के मूड में दिख रहे हैं विधायक जी और जल्द ही कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं। बता दें कि बजाय बीजेपी के अपने उम्मीदवारों की जो पांचवी सूची जारी की, ऐसे में प्रदेश की 228 विधानसभा सीटों पर अपने प्रत्याशियों का ऐलान कर दिया है और 228 विधानसभा सीटें यानी कि दो विधानसभा सीटें ऐसी हैं जहां पर अभी बीजेपी ने अपने उम्मीदवार नहीं उतारे हैं। यानी कि जैसे ही पांचवी सूची सूची बीजेपी ने अपनी जारी की और ये माना जा रहा है कि तमाम विधानसभाओं पर अपने प्रत्याशी बीजेपी ने उतार दिए हैं। अब बगावत के स्वर हर विधानसभा में दिखने लगे हैं, लेकिन उन विधानसभाओं में जहां पर सिटिंग एमएलए के टिकट काटे हैं बीजेपी ने, वो विधायक भी बगावती स्वर अपना रहे हैं। और इसी तरह राम लल्लू वैश्य, जब सिंगरौली से उनकी टिकट काटकर रामनिवास शाह को वहां पे उम्मीदवार बनाया गया, जो जिलाध्यक्ष रहे हैं, अब राम लल्लू वैश्य बगावती मूड में दिख रहे हैं। अब देखना होगा कि आने वाले समय में वो क्या निर्णय लेते हैं और किस पार्टी से वो चुनाव लड़ते हैं।